नमस्कार, दिन भर की तमाम बड़ी और अहम खबरों के साथ मैं हूँ अमृता चौरसिया। शुरुआत हेडलाइन से। राजनीतिक वजहों से टीडीपी ने छोड़ा एनडीए का साथ। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह का एन चंद्रबाबू नायडू को जवाबी खत। बीजेपी ने कहा, आंध्र के विकास के लिए करीब ढाई लाख करोड़ रुपए की मदद। चंद्रबाबू नायडू ने बताया झूठ। फेसबुक डाटा लीक मामले में कैम्ब्रिज एनालिटिका की बढ़ी मुश्किलें। ब्रिटेन में कंपनी के दफ्तरों पर छापेमारी। ब्राजील ने भी दिए जांच के आदेश। भारत ने छह सवालों पर कंपनी से इकतीस मार्च तक मांगा जवाब। चारा घोटाले के चौथे मामले में लालू यादव को अब तक की सबसे बड़ी सजा, चौदह साल की जेल और साठ लाख रुपए का जुर्माना। रांची की विशेष सीबीआई अदालत का आदेश, दुमका कोषागार से तीन करोड़ तेरह लाख रुपए की अवैध निकासी का मामला। राज्यसभा चुनाव में हार के बावजूद समाजवादी पार्टी से जारी रहेगा सहयोग, बीएसपी प्रमुख मायावती का बयान। बीजेपी ने कहा, विरोधाभासों से भरा है बीएसपी और एसपी का गठबंधन। और चीन से व्यापार असंतुलन होगा कम, 2.4 अरब डॉलर के उत्पाद आयात करने पर चीन सहमत। सोमवार को दिल्ली में दोनों देशों के वाणिज्य मंत्रियों की मुलाकात। खबरें विस्तार से। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने कहा है कि टीडीपी ने राजनीतिक वजहों से एनडीए का साथ छोड़ा। उन्होंने आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री और टीडीपी अध्यक्ष एन चंद्रबाबू नायडू को लिखी चिट्ठी में ये बात कही। उन्होंने लिखा है कि टीडीपी के फैसले का आंध्र के विकास से कोई लेना देना नहीं है। बीजेपी अध्यक्ष ने टीडीपी के निर्णय को दुर्भाग्यपूर्ण और एक तरफा बताया। अमित शाह ने लिखा कि आंध्र के विकास के लिए रकम देने के अलावा केंद्र ने विकास के लिए कई परियोजनाएं शुरू की। उन्होंने टीडीपी अध्यक्ष के इन आरोपों का भी खंडन किया कि केंद्र सरकार आंध्र से किए वादों को पूरा नहीं कर रही। आंध्र को विशेष दर्जा नहीं मिलने पर टीडीपी एनडीए से अलग हो गई थी। इसके बाद चंद्रबाबू नायडू ने बीजेपी अध्यक्ष को चिट्ठी लिखी थी। अमित शाह ने इसी चिट्ठी का जवाब दिया है।
Forms. It is going to reduce the energy rates in future.
हमारे सरकार के पाँच साल के कार्यकाल में लगभग दो लाख
You can see the change.
तैतालीस या चौतालीस हजार करोड़ रुपए आंध्र प्रदेश को दिए जा रहे हैं, जबकि कांग्रेस के कार्यकाल में पाँच साल में केवल एक लाख सत्तर हजार, सत्रह हजार, यानी लगभग दुगने से ज्यादा राशि केंद्र प्रभुत्व केंद्र सरकार के द्वारा दिया जा रहा है। अमित शाह जी ने यही कहा कि यदि आपको ये अनदेखा करना लगता है तो आप केवल राजनीतिक, राजनीति से प्रेरित बयान दे रहे हैं। आप जो कह रहे हैं ये सारे तथ्यों से परे हैं।
और इस बीच चंद्रबाबू नायडू ने अमित शाह के पत्र को झूठ का पुलिंदा बताया है। उन्होंने कहा कि एनडीए से अलग होने का फैसला राज्य के हित में लिया गया है और इसका राजनीतिक मकसद नहीं है।
Also Karnataka, it is center.
पूर्वोत्तर की 25 लोकसभा सीटों में से बीजेपी ने कम से कम 21 सीटें जीतने का लक्ष्य तय किया है। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने आज ये बात गुवाहाटी में कही। वो यहाँ पार्टी के बूथ अध्यक्षों के सम्मेलन में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि बीजेपी की जीत में बूथ अध्यक्षों की अहम भूमिका है। किसी दूसरी पार्टी में बूथ अध्यक्षों को इतना महत्व नहीं मिलता जितना बीजेपी में मिलता है। बीजेपी अध्यक्ष ने कांग्रेस पर फूट डालो और राज करो की नीति अपनाने का आरोप भी लगाया। बीजेपी अध्यक्ष ने कहा कि बीजेपी सबको साथ लेकर चलने में विश्वास रखती है। पूर्वोत्तर में आठ राज्य हैं, इसमें मिजोरम को छोड़कर बाकी जगहों पर बीजेपी या उसके सहयोगी दलों की सरकार है। पिछले लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने यहां से आठ सीटें जीती थीं। बीजेपी अध्यक्ष ने विपक्ष पर संसद की कार्यवाही में बाधा डालने का आरोप लगाया।
अभी देश की पार्लियामेंट चल रही है। पार्लियामेंट चलाने के लिए हर रोज करोड़ों रुपए का खर्च होता है। और मित्रों, दुख की बात है, गत 20 दिन से पार्लियामेंट में एक मिनट काम भी विपक्ष ने नहीं होने दिया। हम अपील कर रहे हैं, हर रोज मिल रहे हैं हमारे संसदीय कार्य मंत्री, गृह मंत्री जी कि पार्लियामेंट चलाने दीजिए, पार्लियामेंट चलाने दीजिए। एक और तो कहते हैं कि हम संवाद चाहते हैं और दूसरी ओर शोर शराबा कर कर पार्लियामेंट को चलने नहीं देते हैं।
राज्यसभा चुनाव में मिली हार के बाद के बाद बीएसपी प्रमुख मायावती ने समाजवादी पार्टी और कांग्रेस का साथ देने के लिए आभार जताया। मायावती ने कहा कि चुनाव के बाद बीजेपी समाजवादी पार्टी और बीएसपी में फूट डालने की कोशिश कर रही है। उन्होंने कहा कि बीएसपी अब अपनी नई रणनीति पर काम करेगी। मायावती ने कहा कि गोरखपुर और फूलपुर लोकसभा चुनाव में मिली हार के बाद राज्यसभा चुनाव में बीजेपी ने साजिश रची। बीएसपी प्रमुख ने कहा कि बीजेपी की अराजकता की वजह से राज्यसभा चुनाव में बीएसपी उम्मीदवार को हार का सामना करना पड़ा।
मायावती ने यह आरोप लगाया कि बीजेपी सीबीआई और ईडी के जरिए विपक्ष को डराने की कोशिश कर रही है, लेकिन बीएसपी डरने वाली नहीं है। बीएसपी प्रमुख ने बीजेपी पर विधायकों की खरीद फरोख्त का भी आरोप लगाया। वहीं बीएसपी ने चुनाव में क्रॉस वोट करने वाले विधायक अनिल सिंह को पार्टी से निलंबित कर दिया है। उधर बीजेपी ने कहा कि एसपी और बीएसपी के गठबंधन में कई तरह के अंतर्विरोध हैं।
सपा ने अपने वोट को ट्रांसफर नहीं किया है, यही अतीत में भी हुआ है। बसपा सपा का जो गठबंधन है ये बहुत ही असहज गठबंधन है, ये जमीन पर काम करने वाली गठबंधन नहीं है, क्योंकि इसमें कई सारे कॉन्ट्रडिक्शंस हैं इस गठबंधन में। हमने अतीत में देखा कांग्रेस बसपा का समर्थ गठबंधन हुआ, कांग्रेस को लाभ हुआ, बसपा पूरी तरह लुट गई थी, वही कल भी देख।
राज्यसभा चुनाव के कल आए नतीजों के बाद सदन में बीजेपी की सीटें बढ़कर उनहत्तर हो जाएंगी। बीजेपी के अड़तीस सालों के इतिहास में ये पहला मौका है जब राज्यसभा में उसके उनहत्तर सदस्य होंगे। बीजेपी ने छह राज्यों से राज्यसभा की पच्चीस सीटों के लिए हुए चुनाव में बारह सीटें जीती हैं, जबकि तैंतीस उम्मीदवारों को पंद्रह मार्च को निर्विरोध निर्वाचित घोषित किया गया था। इनमें बीजेपी को सोलह सीटें मिली, वहीं चार सीटों के नुकसान के साथ ऊपरी सदन में अब कांग्रेस की सीटें पचास हो जाएंगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चुनाव जीतने वाले सभी उम्मीदवारों को बधाई दी है।
राज्यसभा के लिए कल हुए चुनाव में बीजेपी ने शानदार जीत हासिल कर ऊपरी सदन में अपनी स्थिति और मजबूत कर ली है। अट्ठावन सीटों के लिए हुए चुनाव में बीजेपी ने 28 सीटों पर कब्जा जमाया, जबकि उसके 17 सदस्यों का कार्यकाल खत्म हो रहा है। ऐसे में पार्टी को इस चुनाव में 11 सीटों का फायदा हुआ है और उच्च सदन में पार्टी के सदस्यों की तादाद अंठावन से बढ़कर उनहत्तर हो जाएगी। वहीं कांग्रेस को चुनाव में चार सीटों का नुकसान हुआ है। कांग्रेस महज 10 सीटों पर ही जीत हासिल कर पाई, जबकि अगले हफ्ते पार्टी के 14 सांसदों का कार्यकाल खत्म हो रहा है। सदन में अब कांग्रेस सांसदों की तादाद चौवन से घटकर 50 हो जाएगी। राज्यसभा की अंठावन सीटों पर हुए चुनाव में टीएमसी को चार, बीजेडी और टीआरएस को तीन तीन सीटें मिली हैं। टीडीपी, जेडीयू और आरजेडी को दो दो सीटों पर जीत हासिल हुई है। शिवसेना, एनसीपी, वाईएसआर कांग्रेस और समाजवादी पार्टी को एक एक सीट मिली है। केरल से राज्यसभा की एक सीट पर हुए उपचुनाव में जेडीयू के शरद यादव गुट के एमपी वीरेंद्र कुमार ने जीत हासिल की है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
चारा घोटाले के चौथे मामले में आरजेडी प्रमुख लालू प्रसाद यादव को सीबीआई की विशेष अदालत ने दो अलग अलग कानूनों के तहत चौदह साल की सजा सुनाई है। रांची की विशेष सीबीआई अदालत ने लालू यादव पर साठ लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया है।
दुमका कोषागार से अवैध निकासी मामले में सीबीआई अदालत ने लालू प्रसाद यादव को आईपीसी और भ्रष्टाचार निरोधक कानून के तहत दोषी पाया। अदालत ने दोनों कानूनों के तहत सात सात साल की सजा सुनाई। अदालत ने आईपीसी के तहत सात साल की सजा और तीस लाख रुपए जुर्माना लगाया। वहीं भ्रष्टाचार निरोधक कानून के तहत भी सात साल की सजा और तीस लाख का जुर्माना लगाया गया। ये दोनों सजाएँ अलग अलग चलेंगी। लालू प्रसाद के वकील ने कहा है कि वो फैसले को हाई कोर्ट में चुनौती देंगे।
लालू जी को ही है under section 120 B four read with section 420, 409, 467, 468, 470, 1 477 IPC में सात साल की सजा और 30 लाख रुपए का जुर्माना। And under section 13 two read with section 13 one C D prevention corruption act में साल साल की सात साल की सजा और 30 लाख रुपए जुर्माना। और सभी सजाएं जो है कंसेक्यूटिव का आदेश हुआ है। ये बहुत कठोरतम सजा सुनाया गया माननीय
देखिए, इस सज़ा को हम लोग हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे और पहले भी सेम और सिमिलर केसेस में हम लोगों ने हाई कोर्ट में चैलेंज कर रखा है। अभी वहाँ पेंडिंग में मामला है। ये निचली अदालत है, सीबीआई की विशेष अदालत है और जो इन्होंने फैसला सुनाया है, इन्होंने अपना काम किया। अब हम लोग जब तक जजमेंट नहीं आ जाता, क्योंकि आप देखेंगे चार जो यहाँ अभी फ़िलहाल में जो सज़ा अलग अलग सुनाया गया, उसमें अलग अलग जजमेंट है। जब तक पूरे जजमेंट को पढ़ नहीं लिया जाए, जान ना लिया जाए भाई क्या मैटर है, तो उसी हिसाब से हम लोग आगे की स्ट्रैटेजी को अपनाने का काम करेंगे।
19 मार्च को कोर्ट ने लालू यादव समेत 19 आरोपियों को मामले में दोषी पाए जाने का फैसला सुनाया और पूर्व मुख्यमंत्री जगन्नाथ मिश्रा समेत 12 आरोपी बरी कर दिए गए। दुमका कोषागार से 1990 में तीन करोड़ तेरह लाख रुपए अवैध रूप से निकाले गए थे। बिहार के उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने कहा है कि सीबीआई कोर्ट ने जो भी फैसला सुनाया है, उसका सम्मान करना चाहिए।
एक संदेश है राजनेताओं को, नौकरशाहों को कि अगर सत्ता में रखकर भ्रष्ट आचरण में लिप्त रहोगे तो तुम्हारा भी वही हश्र होगा जो लालू यादव का हश्र हुआ है। जिसे सबक लेना चाहिए। कल राजद के नेताओं को नहीं, सभी दलों को, नेताओं को इससे सबक लेना चाहिए और ये संकल्प लेना चाहिए कि हम सरकार में या बाहर में हैं, हम भ्रष्ट आचरण में लिप्त नहीं रहेंगे।
चारा घोटाले से जुड़े कुल छह मामलों में से लालू प्रसाद यादव पर पाँच मुकदमे दर्ज हैं और उन्हें चार में दोषी करार दिया जा चुका है। इससे पहले लालू यादव को देवघर कोषागार मामले में साढ़े तीन साल की सजा सुनाई गई थी और पाँच लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया गया था। Bureau report, Rajya Sabha TV.
अगर कांग्रेस सत्ता में आई तो जीएसटी की एक ही दर रहेगी। मैसूर के महारानी कॉलेज में छात्रों से बातचीत के दौरान कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा कि अगर उनकी पार्टी सत्ता में आई तो जीएसटी में पाँच अलग अलग टैक्स स्लैब रखने की जगह एक ही टैक्स स्लैब होगा और 28 फ़ीसदी जीएसटी खत्म कर दी जाएगी।
राहुल गांधी ने कहा कि वर्तमान जीएसटी भ्रष्टाचार को बढ़ावा देता है और सरकार इसका उपयोग व्यापारियों के फायदे और नुकसान के अनुसार इस्तेमाल करती है। राहुल गांधी ने कहा कि जीएसटी कांग्रेस पार्टी का आइडिया है। उन्होंने कहा कि गरीब और कमजोर लोगों की उपयोग की जाने वाली वस्तुओं को जीएसटी के दायरे से बाहर रखना चाहिए और पूरे देश में जीएसटी की एक ही दर होनी चाहिए।
हिंदुस्तान में एक टैक्स होना चाहिए था, मगर बीजेपी की सरकार ने पाँच अलग अलग टैक्स लगाए हैं और उन्होंने 28 परसेंट का भी टैक्स लगाया है। हम 28 परसेंट टैक्स के बिल्कुल खिलाफ हैं। अगर हमारी सरकार आएगी तो हम 28 परसेंट जीएसटी को हटा देंगे और एक जीएसटी पूरे देश में लागू कर देंगे।
और करीब एक साल पहले आतंकियों से लोहा लेते हुए गंभीर रूप से घायल हुए सीआरपीएफ कमांडेंट चेतन चीता ने जज्बे की एक नई मिसाल कायम की। एक साल के भीतर वो फिर से देश की सेवा में जुट गए हैं। आज गुरुग्राम में सीआरपीएफ के स्थापना दिवस समारोह में वो परेड में शामिल हुए। गृहमंत्री राजनाथ सिंह ने आतंकियों की नौ गोलियों का सामना करने वाले चेतन चीता के साहस की जमकर तारीफ की।
ये हैं सीआरपीएफ कमांडेंट चेतन चीता। एक साल पहले कश्मीर में आतंकियों से लड़ते हुए चीता बुरी तरह घायल हो गए थे, फिर भी चीता ने हिम्मत नहीं हारी। सीआरपीएफ के उन्यासीवें स्थापना दिवस समारोह में चीता परेड में शामिल हुए।
जिंदगी और मौत की लड़ाई में यदि कोई जीता है तो उस शख्स का नाम है चेतन चीता। और चेतन चीता का नाम स्मरण होते ही एक बार स्वाभाविक रूप से अपना मस्तक ऊँचा हो जाता है।
पिछले साल 14 फरवरी को चीता कश्मीर के बांदीपोरा में सीआरपीएफ की 45वीं बटालियन का नेतृत्व कर रहे थे। उनकी बटालियन वहाँ छिपे आतंकियों से लोहा ले रही थी। इसी दौरान आतंकियों ने चीता को निशाना बनाया। उनके सिर, दाईं आँख, पेट, दोनों हाथों समेत नौ जगहों पर गोलियाँ मारी गईं। इसके बावजूद चीता ने हार नहीं मानी और ठीक होकर पिछले दिनों सीआरपीएफ में दोबारा सेवाएँ शुरू कर दी। राजनाथ सिंह ने कहा कि चीता जैसे जवानों की दिलेरी से ही सीआरपीएफ ने आंतरिक सुरक्षा को लेकर शानदार काम किया है। विपिन चौहान, Rajya Sabha TV.
और फेसबुक डेटा लीक मामले में कैम्ब्रिज एनालिटिका कंपनी की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। शुक्रवार को ब्रिटिश अधिकारियों ने कंपनी के लंदन स्थित ऑफिसों में छापेमारी की। इस मामले में भारत ने भी कार्रवाई करते हुए कंपनी से छह सवाल पूछे हैं और इस बीच ब्राजील ने भी कंपनी के खिलाफ जाँच का ऐलान किया है।
आईसीओ एनफोर्समेंट की जैकेट पहने करीब 18 ब्रिटिश अधिकारी शुक्रवार को कैम्ब्रिज एनालिटिका के दफ्तर में जांच के लिए पहुंचे। कार्रवाई स्थानीय समय के मुताबिक रात 8 बजे से सुबह 3 बजे तक चली और अब सबूतों का अध्ययन किया जा रहा है। इससे पहले लंदन हाईकोर्ट ने गोपनीय जानकारी लीक करने के मामले में फंसी कैम्ब्रिज एनालिटिका के लंदन कार्यालयों पर छापे की मंजूरी दी थी। ब्रिटेन की सूचना आयुक्त एलिजाबेथ डेनहम इन दावों की जांच कर रही हैं कि कंपनी ने राजनीतिक फायदों के लिए फेसबुक इस्तेमाल करने वालों की निजी जानकारी अवैध रूप से हासिल की या नहीं। ब्रिटेन के ऑफिस ऑफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर ने ट्विटर पर इस बात की पुष्टि की। आईसीओ के मुताबिक वो कोर्ट के इस फैसले से खुश हैं और ये राजनीतिक उद्देश्यों के लिए व्यक्तिगत डेटा के उपयोग में एक बड़ी जांच का हिस्सा है। आपको बता दें कि शुक्रवार को ही कैम्ब्रिज एनालिटिका पर 2016 के ब्रेग्जिट जनमत संग्रह को भी प्रभावित करने के ताज़ा आरोप लगे हैं। इससे पहले कैम्ब्रिज एनालिटिका पर 5 करोड़ फेसबुक यूजर्स का पर्सनल डेटा चोरी करने और उसका 2016 के अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में डोनाल्ड ट्रंप के समर्थन में इस्तेमाल करने का आरोप है। हालांकि कंपनी ने आरोपों से इनकार किया है। उधर ब्राजील ने भी इस साल अक्टूबर में होने जा रहे चुनावों में कंपनी की भूमिका की जांच की बात कही है। इधर इस मामले में भारत में भी कार्रवाई शुरू हो चुकी है। सरकार ने कैम्ब्रिज एनालिटिका को नोटिस जारी कर छह सवालों के जवाब 31 मार्च तक देने को कहा है। सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्रालय की ओर से जारी नोटिस में कैम्ब्रिज एनालिटिका से पूछा गया है कि क्या कंपनी किसी काम के लिए भारतीयों के डेटा का इस्तेमाल कर रही है, कौन सी इकाइयां कंपनी से यह काम करवा रही हैं, कंपनी को यह डेटा कैसे मिला, क्या ऐसा करने के लिए लोगों से उनकी अनुमति ली गई, इकट्ठा हुए डेटा का इस्तेमाल कैसे किया गया, क्या डेटा के आधार पर किसी तरह की प्रोफाइल तैयार की गई। मंत्रालय ने कहा है कि सरकार देश के नागरिकों की निजता के अधिकारों की सुरक्षा के लिए प्रतिबद्ध है। जवाब नहीं मिलने पर कंपनी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। सरकार ने कहा कि वो सोशल मीडिया के सकारात्मक पक्ष की सराहना करती है, लेकिन निजता के उल्लंघन को कभी बर्दाश्त नहीं करेगी। इस बीच चुनाव आयोग ने कहा है कि वो संबंधित एजेंसियों के साथ विचार करके सोशल मीडिया से मतदाताओं के डेटा के गैर कानूनी इस्तेमाल और हेराफेरी के लिए एक कार्य योजना तैयार करेगा। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Bharat और चीन के बीच व्यापार असंतुलन को ठीक करने के लिए चीन भारत से दो अरब चालीस करोड़ डॉलर के उत्पाद का आयात करेगा। दिल्ली में हुई दोनों देशों के अधिकारियों के बीच आज ये फैसला हुआ। सोमवार को दोनों देशों के वाणिज्य मंत्रियों के बीच होने वाली मुलाकात से पहले ये फैसला हुआ। इस समझौते के तहत <clears throat> कृषि से जुड़े उत्पाद, दवाई, कपड़ा और अन्य उद्योगों से जुड़े उत्पादों का आयात शामिल है। इस दौरान भारतीय और चीनी कंपनियों के बीच 101 एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए। दरअसल भारत और चीन के बीच व्यापार चीन के पक्ष में झुका हुआ है। लंबे समय से भारत ये मुद्दा उठाता रहा है।
So actually, uh, we will import uh, many kinds of goods uh, from uh, India uh, signed uh, this time because uh, we can uh, name several kinds of the goods. And uh, for example, the electric uh, copper and uh, iron ore and, and many agricultural products, uh, pharmaceutical products, and uh, chemical products. The value of signed today uh, is around uh, is around uh, uh, 2.4 billion US dollars. Take yeah, uh, 2.4 billion US dollars.
और भारत के दौरे पर आए जर्मनी के राष्ट्रपति फ्रैंक वॉल्टर स्टीनमेयर ने आज दिल्ली के सुंदर नर्सरी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। इस दौरान दोनों नेताओं ने कई मुद्दों पर चर्चा की। दोनों नेताओं ने भारत और जर्मनी के आपसी रिश्तों को और मजबूत बनाने पर जोर दिया। इसके अलावा दोनों नेताओं ने सहयोग के नए क्षेत्रों को तलाशने पर भी जोर दिया। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने भी राष्ट्रपति स्टीनमेयर से मुलाकात की। इससे पहले राष्ट्रपति भवन में भारतीय राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपस्थिति में जर्मनी के राष्ट्रपति का औपचारिक स्वागत किया गया। राष्ट्रपति स्टीनमेयर का राष्ट्रपति भवन में शानदार स्वागत हुआ, उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। इसके बाद जर्मन राष्ट्रपति राजघाट गए, जहां उन्होंने महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि अर्पित की। राष्ट्रपति स्टीनमेयर गुरुवार को वाराणसी पहुंचे थे और वहां से सारनाथ गए थे। वे चार दिनों की भारत यात्रा पर आए हैं।
Been here in India several times, but this is indeed my first visit as federal president of Germany. And uh, I'm coming again and again because um, I'm coming with huge respect regarding all the achievements in India for your people and uh, for the country itself. You know, we are looking with uh, admiration to the manner India is dealing with its diversity. We
उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने मलावी के उपराष्ट्रपति डॉक्टर सालोस क्लॉस चिलिमा से मुलाकात की। इस दौरान दोनों देशों के बीच व्यापार बढ़ाने और सौर ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के तरीकों पर चर्चा हुई। उपराष्ट्रपति इससे पहले युगांडा के उपराष्ट्रपति एच वर्ड किवानुका से मिले। दोनों ने भारत और युगांडा के बीच व्यापारिक सहयोग बढ़ाने पर चर्चा की। उपराष्ट्रपति ने कहा कि भारत और युगांडा के बीच व्यापार के क्षेत्र में काफी संभावनाएं हैं। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जिम्बाब्वे के उपराष्ट्रपति कॉन्स्टेंटिनो चिवेंगा से भी मिले। उपराष्ट्रपति ने इस मौके पर जिम्बाब्वे के आर्थिक विकास में सहयोग का वादा किया। दोनों के बीच व्यापार और सांस्कृतिक सहयोग समेत कई मुद्दों पर बात हुई।
देश में लाइलाज और जानलेवा एमडीआर टीबी के मामले अब तेजी से घट रहे हैं। पिछले साल के मुकाबले इस साल एमडीआर टीबी में करीब 9 फीसदी की कमी आई है। विश्व टीबी दिवस के मौके पर इंडिया टीबी रिपोर्ट 2018 जारी की गई, जिसमें इस बात का जिक्र है। और इससे पहले इंड टीबी समिट में सरकार ने 2025 तक देश को टीबी मुक्त करने का लक्ष्य रखा है। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। आज विश्व टीबी दिवस है। भारत सहित दुनिया भर में टीबी एक घातक और जानलेवा बीमारी के रूप में पैर पसार चुकी है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के मुताबिक भारत में टीबी के करीब एक करोड़ चार लाख मरीज हैं। हालाँकि बेहतर चिकित्सा सेवा और लोगों में जागरूकता के कारण टीबी से मरने वाले मरीजों की संख्या में कमी आई है। इंडिया टीबी रिपोर्ट 2018 के मुताबिक लाइलाज एमडीआर यानी कि मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस टीबी के मामलों में पिछले साल के मुकाबले इस साल कमी दर्ज की गई। 2017 में एमडीआर टीबी के ग्यारह दशमलव छह दो फीसदी मरीज थे, जो साल 2018 में घटकर दो दशमलव आठ चार फीसदी रह गए। दिल्ली में राम मनोहर लोहिया अस्पताल में विश्व टीबी दिवस के मौके पर आयोजित कार्यक्रम में इंडिया टीबी रिपोर्ट 2018 जारी की गई। हालाँकि रिपोर्ट के मुताबिक टीबी के दूसरे मामलों में देश की स्थिति दुनिया के दूसरे देशों के मुकाबले गंभीर है। भारत में ड्रग रेजिस्टेंस टीबी के मामले अभी भी ज्यादा हैं।
एक्सडीआर टीबी एक इसी एमडीआर टीबी का फॉर्म है जिसके अंदर की एमडीआर से भी ज़्यादा ड्रग्स को रेजिस्टेंस होता है, तो उसके अंदर हमें और ज़्यादा दवाई और, और लंबे पीरियड तक देनी पड़ती है। उन दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं, एफिकेसी भी कम है। अगर हम पूरी तरह ठीक से दवाई दें एमडीआर टीबी के अंदर, तब भी हमने देखा है कि only 50% of the patient may respond, जबकि जो ड्रग सेंसिटिव टीबी है, अगर मरीज ठीक से दवाई लेता है, रेगुलर लेता है, तो ऑलमोस्ट 100% क्योरेबल है।
सरकार का दावा है कि 2025 तक देश में इस बीमारी को पूरी तरह से खत्म किया जाएगा। टीबी की पहचान के लिए देश भर में तेरह हजार से ज्यादा माइक्रोस्कोपी सेंटर काम कर रहे हैं। इसके अलावा बड़ी संख्या में डॉट्स केंद्र भी खोले गए हैं। हाल में ही सरकार ने टीबी के मरीजों के लिए निक्षय पोर्टल की शुरुआत की है, जिससे मरीजों को अब सिर्फ अस्पताल पर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा।
सीबी नैट मशीन्स इंस्टॉल हो रही हैं, 600 हो चुकी हैं, बाकी अप्रैल तक हो जाएँगी। Where you see the MDR TB can be diagnosed in a very short period, जहाँ हफ्ता हफ्ता लगता था वहाँ पे आधे घंटे में रिजल्ट आ जाएगा। सो, ऐसे ही एक इंडियन डायग्नोस्टिक टूल भी है जो पोर्टेबल भी है। सो, वो हम अपने मोबाइल वैन्स वगैरह में लगाएँगे।
टीबी लंबे वक्त से देश में स्वास्थ्य से जुड़ी सबसे बड़ी चुनौतियों में से एक बनी हुई है। इसका असर लोगों की सेहत पर ही नहीं, बल्कि देश की आर्थिक स्थिति पर भी पड़ रहा है। सही जानकारी और सही समय पर इलाज के ज़रिए इस घातक बीमारी से बचा जा सकता है। लीना शर्मा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, Rajya Sabha TV. और एयरसेल मैक्सिस मामले में दिल्ली की एक अदालत ने कार्ति चिदम्बरम को राहत दी है। कार्ति को अब ईडी 16 अप्रैल तक गिरफ़्तार नहीं कर पाएगी। साथ ही अग्रिम जमानत याचिका पर सीबीआई और ईडी से तीन सप्ताह में जवाब मांगा गया है। कार्ति ने कोर्ट में गिरफ्तारी पर रोक के लिए याचिका दायर की है। कार्ति के वकील कपिल सिब्बल ने कहा कि एयरसेल मैक्सिस मामले में कार्ति के खिलाफ ना तो कोई आरोप है और न ही ऐसा कोई सबूत है जो ये साबित कर सके कि वो विदेशी निवेश संवर्धन बोर्ड के अधिकारियों को जानते थे। पूर्व केंद्रीय मंत्री पी चिदम्बरम के बेटे कार्ति चिदम्बरम को आईएनएक्स मीडिया मामले में कल ही दिल्ली हाईकोर्ट से जमानत मिली है। प्रवर्तन निदेशालय ने पीएनबी धोखाधड़ी के मामले में नीरव मोदी की मुंबई स्थित घर से 26 करोड़ रुपए के कीमती सामान जब्त किए। इनमें महँगी घड़ियाँ, पेंटिंग्स और गहने शामिल हैं। ईडी ने सीबीआई के साथ मिलकर 22 मार्च को नया तलाशी अभियान शुरू किया था। पिछले तीन दिनों में 15 करोड़ रुपए के जेवरात, एक दशमलव चार करोड़ की महँगी घड़ियाँ और 10 करोड़ की पेंटिंग जब्त की गई। जब्त सामान में एक हीरे की अंगूठी भी है, जिसकी कीमत 10 करोड़ रुपए है। इस मामले में अब तक 7,638 करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त की जा चुकी है। एनआईए की विशेष अदालत ने आतंकी संगठन आईएस में भारतीय युवाओं की भर्ती के मामले में यास्मीन मोहम्मद जाहिद को सात साल की सजा सुनाई है। स्पेशल जज एस संतोष कुमार ने जाहिद पर पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया। बिहार की रहने वाली जाहिद उन दो आरोपियों में शामिल है जिसका नाम केरल पुलिस और एनआईए की जांच में सामने आया। यास्मीन भी आईएस में शामिल होने की कोशिश कर चुकी है। 30 जुलाई 2016 को केरल पुलिस ने उसे दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया। पूरे केस में 15 लोगों के नाम सामने आए, लेकिन एनआईए ने साल 2017 में चार्जशीट दाखिल की। उस चार्जशीट में अब्दुल राशिद अब्दुल्ला को मुख्य और यास्मीन को आरोपी बनाया गया था। और दक्षिण कोरिया ने कहा है कि उत्तर कोरिया ने अगले सप्ताह प्रस्तावित उच्च स्तरीय अंतर कोरियाई वार्ता प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया है। दक्षिण कोरिया के एकीकरण मंत्रालय की तरफ से जारी बयान में ये कहा गया कि ये वार्ता 29 मार्च को होगी। उत्तर कोरिया की तरफ से वार्ता में peaceful unification of the fatherland committee के अध्यक्ष रिसोन क्वेन के नेतृत्व में तीन सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल शामिल होगा। दूसरी तरफ दक्षिण कोरिया के एकीकरण मंत्रालय के चो योंग योन ने के नेतृत्व में तीन सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल इसमें भाग लेगा।
और अब खेल की खबर, भारत की गोल्ड गर्ल बनकर उभरी झज्जर की बेटी मनु भाकर ने देश की झोली में एक और मेडल डाल दिया है। Junior world cup pistol shooting प्रतियोगिता में मनु ने यह कीर्तिमान हासिल किया। प्रतियोगिता में थाईलैंड की कान्याकोन को सिल्वर और चीन की कैमन लू ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया। मनु भाकर ने इससे पहले मैक्सिको में हुई सीनियर विश्व कप में भी स्वर्ण पदक जीता था। और इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।